नमस्कार दोस्तों, 30 अक्टूबर 2020 के daily current affairs burning news discussion में आपका स्वागत है। आज की छह इंपॉर्टेंट न्यूज है, छह की छह मैं आपको बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहां पे आपके जेन्युइन डाउट्स के जवाब दूंगा। Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ, साथ साथ में जो Daily Editorial की वीडियो बनाता हूं उसकी पीडीएफ और बाकी जो इंडिविजुअल Current Affairs की वीडियोस बनती है उनकी पीडीएफ बताऊंगा। पहली न्यूज है three killed in French church attack. अब एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है, फ्रांस की एक सिटी है, बहुत ही प्यारी सिटी है नीस नाम की, वहां पे एक नाइफ वील्डिंग अटैकर अल्लाह अकबर चिल्लाता हुआ उसने एक वुमेन का गला काट दिया और दो और पीपल को उसने मार दिया। This is basically a terrorist attack. ये चर्च में हुआ है, ठीक है ना। ये जो अटैकर था पकड़ने के बाद भी अल्लाह अकबर चिल्लाता रहा। तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि धर्म के नाम पे जो लड़ाई चलती है दुनिया भर में, उसका एक और एग्जाम्पल है ये। यहाँ पे फ्रांस के जो आला ऑफिसर्स हैं उनका कुछ स्टेटमेंट आया, कोई मिस्टर एस्ट्रोजी हैं, ठीक है ना, उन्होंने बोला है कि enough is enough, it is time now for France to exonerate itself from the laws of peace in order to definitely wipe out Islamofascism from our territory. अब ये बहुत खतरनाक स्टेटमेंट है। ये जो एक इंडिविजुअल इंसिडेंट हुआ है जहां पे एक लेडी का गला काट दिया गया, नो डाउट ये इंसिडेंट बहुत ज्यादा हॉरिफिक और खतरनाक था। अब ऑब्वियस सी बात है, एक इस्लाम वर्सेस क्रिश्चियनिटी की डिबेट कहीं आना निकल के आ जाए, चूंकि चर्च में दो तीन लोगों को मार दिया गया है, एक वुमेन को बिहेड कर दिया गया है। तो यहाँ पे फ्रांस के ऑफिसर्स क्या बोल रहे हैं कि इस्लामोफैसिज्म को हम लोग हटा देंगे और अपने लॉज ऑफ पीस है ना, लॉज ऑफ पीस यानी कि हम जो पीस को प्रमोट करने के लिए अपने यहाँ नियम कानून रखते हैं, उन नियम कानूनों को अगर कोई तोड़ रहा है तो उनको हटाने के लिए हम भी उन नियम कानूनों को तोड़ सकते हैं। अब इस तरीके के खतरनाक स्टेटमेंट्स आएंगे तो चीजें थोड़ी सी डेंजरस हो सकती हैं। धर्म के नाम पे ऑलरेडी देश भर में, दुनिया भर में लड़ाई हो ही रही है, हमारे इंडिया में ही हुई है। अभी देखिए बैंगलोर राइट्स हुए थे, तो उस समय पे ये लग रहा था कि सिर्फ इंडिया ही इतना बैकवर्ड है कि यहीं पे ये दंगे हो सकते हैं, लेकिन फिर स्वीडन में धर्म के नाम पे बवाल हुआ, उसके बाद अब फ्रांस का एग्जाम्पल आ रहा है। कहा यह जा रहा है कि ये जो अटैकर था इसने जो प्रॉफिट मोहम्मद के जो खराब कार्टून्स पब्लिश किए थे, चार्ली हेब्डो नाम की एक जो मैगजीन है, उस कार्टून्स के ओपन पोर्ट्रेयल के अगेंस्ट में ये एक अटैक था। अब यहां पे जो फ्रांस का रूलिंग एस्टैब्लिशमेंट है जिसको लीड कर रहे हैं इमैनुअल मैक्रॉन, ये भी थोड़ा-थोड़ा प्रो आप कह सकते हो कि फ्रांस लिबरलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। फ्रांस के प्रेसिडेंट ने पहले साफ-साफ बोल दिया कि देखिए इस कंट्री में रूल ऑफ लॉ के हिसाब से चीजें चलेंगी, लोगों को लिबर्टी है कुछ भी करने की। तो अगर किसी एक फैक्शन, जैसे कि वहां पे जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो थोड़ी कंजर्वेटिव कम्युनिटी है, तो उनको नहीं पसंद आता कि भाई कोई लेडी बहुत ज्यादा अपीलिंग क्लोज पहुंचे, लेकिन फ्रांस की एक ओपन सोसाइटी है, वहां पे लेडीज को अधिकार है कि वो जो चाहे वो पहुंच सकते हैं। तो पहले भी कुछ ऐसे इंस्टेंसेस हुए थे कि एक बस ड्राइवर ने एक लेडी को बैठाने से मना कर दिया उसकी ड्रेस को लेके। तो अब ये दो आइडियोलॉजीज का क्लैश हो रहा है और इन आइडियोलॉजीज के क्लैश में फ्रांस के प्रेसिडेंट ने साफ-साफ बोल दिया है कि मुस्लिम कंजर्वेटिव्स अगर ओपन लिबरल सोसाइटी के साथ नहीं रह सकते तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, हमारा जो लिबरल सोसाइटी है वो वैसी ही रहेगी।
इसके चलते जो भी लेटेस्ट स्टैंड लेके आ रहे हैं इमैनुअल मैक्रोन और उनके एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिशियल्स, उसके अगेंस्ट में दुनिया भर की इस्लामिक कंट्रीज ने इमैनुअल मैक्रोन को क्रिटिसाइज किया है। और फ्रांस ने एक वार्निंग भी इशू की थी अपने सिटीजन्स को दुनिया भर में कि अगर आप मुस्लिम मेजॉरिटी नेशंस में रह रहे हैं तो वहां बच के रहें। तो थोड़ा सा एक डेंजर यहाँ पे ट्रेंड निकल के आ रहा है और भगवान करे जल्दी ये ट्रेंड सबसाइड हो जाए, क्योंकि ये सब चीजें पोटेंशियली बहुत डेंजरस हो सकती हैं लॉन्ग टर्म में। अगर आप यूरोप का मैप देखो तो आपको यहाँ पे फ्रांस नजर आ रहा है। वैसे तो ये जो पूरा का पूरा यूरोप का इलाका है, France, Spain, Portugal, Austria, Netherlands, Dutch Republic, ये सब अपनी खूबसूरती के लिए जाने जाते हैं, अपनी शांति के लिए जाने जाते हैं, अपने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स के लिए जाने जाते हैं, अपने टूरिज्म के लिए जाने जाते हैं। अब यहाँ पे जब इस तरीके की न्यूज निकल के आती है तो लगता है कि ये जो इंस्टेबिलिटी है ये केवल इंडिया में नहीं है, ये दुनिया भर में। पेपर वन सिलेबस में ये चीज आपको काम आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं अगले न्यूज की, lowest core sector shrinking since March. आपको मैंने बताया कि हर महीने इंडेक्स ऑफ एट कोर इंडस्ट्रीज का डाटा आता है, जिसको कंपाइल कौन करता है? Office of the economic adviser in the department of promotion of industry and internal trade. तो ये लोग डाटा को रिवाइज करते हैं दोस्तों। अभी जो सितंबर का डाटा निकल के आया है इसमें ये बोला कि जो एट कोर इंडस्ट्री सेक्टर्स हैं सितंबर 19 के हिसाब से सितंबर 2020 में केवल 0.8% घटे हैं। अब इसको एक इंप्रूवमेंट बोला जा रहा है, क्योंकि जब से लॉकडाउन लगा है, जब से कोरोना वायरस का लॉकडाउन मार्च के बाद से लगा है, अप्रैल से जो डेवलपमेंटल इंडिकेटर्स हैं वो बिल्कुल ही नीचे चले गए। और इन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स को कंपेयर किससे किया जाता है? लास्ट फाइनेंशियल ईयर के उसी महीने से। तो अगर अगस्त 2020 के आप डाटा को कंपेयर करोगे तो किससे कंपेयर करोगे? अगस्त 2019 से। बहुत ज्यादा करोगे तो जुलाई 2020 से कर दोगे, बट मेन कंपैरिजन होता है अगस्त 2019 और अगस्त 2020, यानी ईयर ऑन ईयर क्या चेंजेस हुए हैं। तो सितंबर में इंडेक्स ऑफ ये जो कोर इंडस्ट्री है इसमें जो सीमेंट का आउटपुट है ये 3.5% घटा है। अब ये 3.5% घटा है सितंबर 2019 से, बट पिछले महीने में जो घटा हुआ है उससे तो ठीक ही है। ठीक है दोस्तों। उसके बाद आप देखो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री जो लगातार मई टू अगस्त पिछले साल के कंपैरिजन में बढ़ रही थी, लेकिन वो कॉन्ट्रैक्ट की है सितंबर में 0.3% से। ये कॉन्ट्रैक्ट किससे की है? सितंबर 2019 और सितंबर 2020 का कंपैरिजन यहाँ पे हो रहा है। पहले के कुछ जो डाटा थे उनको हद, कुछ हद तक रिवाइज किया गया। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, पहले जो आउटपुट निकल के आया था उसने बोला था कि ये जो फाइनल ग्रोथ रेट है इंडेक्स की एट कोर इंडस्ट्रीज की, जून में ये 15% घटी है ओवरऑल। लेकिन अभी जून का डाटा रिवाइज हो रहा है और ये बोला गया कि नहीं भाई जून में 15% नहीं घटी है, जून में माइनस बारह दशमलव चार प्रतिशत घटी है। सिमिलरली अगस्त में ये बोला गया था कि index of industrial production overall अगस्त 2020 में 2019 के मुकाबले 8.5% घटी है, लेकिन अभी जब रिवाइज डाटा निकल के आया तो पता चला 8.5% नहीं 7.3% घटी है।
तो अब ये डाटा भैया हर महीने निकलते हैं, हर महीने मैं आपको इनके साथ डिस्कस भी करता हूं। कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है, ये पीपीटी में अवेलेबल करवा लूंगा, आप पढ़ लेना। चूंकि मंथ वाइज ये डाटा निकल के आता है तो सारा डाटा रटने का कोई मतलब है नहीं, और मंथ वाइज के स्पेसिफिक फिगर्स तो यूपी पीसीएस में ज्यादा पूछ लिए जाएं उतना जरूरी नहीं है। ये मंथ वाइज डाटा है, ठीक है ना। अब इन डाटास को आप अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट करके इनोवेटिव तरीके से मेंस के एग्जाम में यूज करो तो यूज करो, नहीं तो ऐसा कोई जरूरत है नहीं इनकी। फिर बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज, आज की सबसे important news, centre sets up commission to tackle NCR pollution. देखिए, environmental pollution prevention and control authority EPCA, जो कि अब तक की बहुत इंपॉर्टेंट अथॉरिटी थी एयर पॉल्यूशन को लेके, इसको खत्म कर दिया गया। 22 साल से ये EPCA काम कर रही थी और इसकी जो एड्रेसिंग है एयर पॉल्यूशन की दिल्ली में, ठीक है, वो उतनी इफेक्टिव नहीं थी, इसलिए EPCA को हटा दिया सरकार ने। और सरकार ने एक नई बॉडी बनाई है, the commission for air quality management and national capital region and adjoining area, the commission for air quality management in national capital region and adjoining area. कौन कौन से इलाके इसके कंट्रोल के अंदर आएंगे? तो दिल्ली, पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। यहां से जो भी पॉल्यूशन निकल के आएगा उसको कंट्रोल करना इस अथॉरिटी का काम होगा। इस अथॉरिटी को भाई तगड़े राइट्स दिए गए। पहली बात तो इस अथॉरिटी को एज अ परमानेंट बॉडी बनाया गया। दूसरी बात, ये एक करोड़ रुपए तक के फाइन ठोक सकती है और पांच साल की जेल की सजा सुना सकती है। तो अगर कोई एयर पॉल्यूशन फैला रहा है और सरकार द्वारा नियम कानूनों का फॉलो नहीं कर रहा है, एयर पॉल्यूशन कर रहा है, तो उस केस में एक करोड़ तक का जुर्माना और पांच साल तक की सजा। इसको सरकार अभी के लिए ऑर्डिनेंस के थ्रू लेके आएगी। जब भी ऑब्वियसली बात है अगला सेशन होगा पार्लियामेंट में, तो इस ऑर्डिनेंस को एक्ट में बदला जाएगा। अब यहां पे एक और ऑर्गेनाइजेशन निकल के आता है दोस्तों, वो है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। देखिए, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जो है, एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986, उसके अंदर सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को ताकत मिली है कि वो एयर, वाटर और लैंड पॉल्यूशन को रोक सकते हैं। लेकिन एक अथॉरिटी आप यहां बना रहे हो, the commission for air quality management in national capital region and adjoining areas, और एक बॉडी है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और state pollution control board. Obviously बात है इनके ज्यूरिसडिक्शन में क्लैश आएगा, दोनों बॉडीज का काम है पॉल्यूशन को कंट्रोल करना। तो अगर ज्यूरिसडिक्शनल क्लैश आता है इन दोनों बॉडीज के बीच में, यानी एक तरफ सीपीसीबी और एसपीसीबी और दूसरी तरफ commission for air quality management in national capital region, अगर इनके ऊपर क्लैश ऑफ ज्यूरिसडिक्शन निकल के आ रहा है तो एयर पॉल्यूशन से रिलेटेड मैटर में commission for air quality management in national capital region and adjoining area, जो कि अभी नई बॉडी बनी है, इसकी ही चलेगी। तो एयर पॉल्यूशन में जब ज्यूरिसडिक्शन आता है तो commission for air quality management की ही चलेगी। अब पुराने लॉज में क्या खामियां बताई गई हैं?
एनवायरमेंटलिस्ट और एक्सपर्ट्स ने बताया है कि भाई दिल्ली और दिल्ली के आसपास के इलाकों में जो इतना बड़ा एयर पॉल्यूशन की प्रॉब्लम है और उसको हम तक अब तक नहीं सॉल्व कर पाए, वो इसलिए नहीं कर पाए हैं कि जो सीपीसीबी जैसी बॉडीज हैं, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड या environmental protection conservation authority EPCA, ये लोग रूल्स को ऑन ग्राउंड इन्फोर्स नहीं कर पाते थे, इनके पास सजा देने की ताकत नहीं थी। ये जो नया कमीशन बताया गया, ये एक करोड़ तक के फाइन लगा सकता है, पाँच साल तक के लिए जेल के में डाल सकता है, तो इसके पास सजा देने की ताकत है। बट सीपीसीबी और EPCA के पास सजा देने की ताकत नहीं है, इसलिए सीपीसीबी और EPCA आज तक इफेक्टिव नहीं हो पाए हैं, ऑन ग्राउंड रूल्स का इंप्लीमेंटेशन ये नहीं कर पाए हैं। तो भले ही रूल्स एग्जिस्टेंस है कि आप स्टबल बर्निंग नहीं कर सकते, स्टबल बर्निंग एक पीनल ऑफेंस है, ठीक है ना, एक क्रिमिनल ऑफेंस है सेक्शन 188 के अंदर, ठीक है, उसके बाद भी स्टबल बर्निंग हो रही है। थर्मल पावर प्लांट से पॉल्यूशन निकल रहा है, इसको रोकने के लिए बहुत सारे नियम कानून बनाए हैं, उसके बाद भी पॉल्यूशन हो रहा है, तो इन सब पॉल्यूशन को नहीं रोक पा रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं नियम कानूनों को इंप्लीमेंट करने की ताकत नहीं थी EPCA के पास। EPCA को हटा दिया गया है, नया कमीशन लेके गया है और इस नए कमीशन को बहुत सी ताकत दे दी गई है। EPCA के चेयरमैन है भूरे लाल और मेंबर हैं, उन्होंने बोला है कि भाई हम गवर्नमेंट के डिसीजन को वेलकम करते हैं, और फिर उन्होंने ये भी बताया कि पिछले कई सालों में EPCA ने क्या क्या काम किया है। तो ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान्स जो लेके आया है वो EPCA को वजह से लेके आया गया है, ठीक है। फिर रीजनल रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम के कंस्ट्रक्शन का आइडिया EPCA का था। BS six fuel standards को जल्दी इंप्लीमेंट करना, ये आइडिया EPCA का था। जो आउटगोइंग चेयरमैन है, आउटगोइंग चेयरमैन का अब EPCA पूरा ही खत्म किया जा रहा है, तो EPCA की जो अथॉरिटीज हैं वो बोल रही हैं कि ठीक है भाई, सेंट्रल गवर्नमेंट जो कर रही है वो बिल्कुल सही है, लेकिन एट द सेम टाइम इन्होंने जाते जाते EPCA की जो अचीवमेंट्स है उनको भी पॉइंट आउट किया है। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में चीज आपको काम आएगी, उस EPCA को डिसॉल्व करना और एक नए कमीशन को बनाना, this is a very important news. आगे आने वाले समय में इससे रिलेटेड बहुत से एडिटोरियल भी आने वाले हैं। फिर बात करते हैं, एक नई न्यूज निकल के आ रही है इंटरनेशनल रिलेशन में। सऊदी ने एक नोट इशू किया है दोस्तों, यह देखिए 20 रियाल का नोट इशू किया है, और इस बी आर 20 रियाल के नोट में जो इंडिया का नक्शा बनाया गया है दोस्तों, एक्चुअली जी ट्वेंटी के जो मेंबर्स हैं उनको ऑनर करने के लिए किया गया है। और इस इंडिया का जो नक्शा है इसमें जो लद्दाख वाला इलाका है हमारा, उस लद्दाख वाले इलाके को चाइना का दिखा दिया गया, और जो गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसको एक अलग कंट्री दिखाया गया, उसको ना पाकिस्तान का पार्ट दिखाया गया ना ही इंडिया का पार्ट दिखाया गया। अभी इस बात पे इंडिया ने एक स्ट्रॉन्ग फॉर्मल प्रोटेस्ट लॉन्च किया है सऊदी अरेबिया के अगेंस्ट। सऊदी अरेबिया ने जो न्यू करेंसी नोट दिखाया है, हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर के स्पोक्स पर्सन है अनुराग श्रीवास्तव, इन्होंने बोला है कि डिप्लोमेटिक लेवल पे दिल्ली ने रियाद के साथ इस चीज को बातचीत करी है, वहां पे जो हमारे एम्बेसडर हैं उनको काम पे लगा दिया गया है। साउथ अरेबियन मॉनेटरी अथॉरिटी ने इस नोट को लॉन्च किया है 24 अक्टूबर को, क्यों? To commemorate and celebrate the Saudi presidency of G twenty.
तो यहाँ पे जो नक्शा गलत तरीके से दिखाया गया है उसके ऊपर एक इशू उठाए, wrong declaration, wrong depiction of Kashmir and Ladakh को चाइना का पार्ट दिखा देना। दिस इज क्वाइट रॉन्ग जो कि सऊदी अरेबिया ने किया और इंडिया ने इसका प्रोटेस्ट भी किया है। प्रोटेस्ट होगा, हम लोग फॉर्मल प्रोटेस्ट लॉन्च करेंगे। देखिए जो इलाका जिसके पास है वो इलाका तो उसके पास ही रहने वाला है। सऊदी अरेबिया नो डाउट हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, कहीं ना कहीं सऊदी अरेबिया चाइना का भी स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। तो अब बात यह थी कि सऊदी अरेबिया के सामने दो ऑप्शंस थे, इंडिया और चाइना, वो किसको ज्यादा नाराज कर सकता है। तो एक बार को इंडिया को नाराज कर दें तो चल जाएगा, चाइना को नाराज कर नहीं सकते, इसलिए लद्दाख को चाइना का पार्ट दिखा दिया। सिंपल कैलकुलेशन है दोस्तों। सऊदी अरेबिया एक कंट्री, एज अ कंट्री, उसके चाइना के साथ भी रिलेशन है, इंडिया के साथ भी रिलेशन है। अभी ज्यादा इंपॉर्टेंट रिलेशन किसके साथ है? चाइना के साथ है। तो चाइना को नाराज नहीं कर सकते, तो लद्दाख को किसका हिस्सा दिखा दिया? चाइना का हिस्सा दिखा दिया। तो भले ही लद्दाख के इंडिया के कंट्रोल में और जाने वाला है नहीं, उसके बावजूद भी चाइना को गुस्सा नहीं करते, तो मैं आप उधर दिखा दिया। इंटरनेशनल गेम में चीजें ऐसे ही चलती हैं, जो ताकतवर है उसको कोई नाराज नहीं करना चाहता। सऊदी अरेबिया या चाइना को नाराज करना नहीं चाहता। पाकिस्तान वैसे ही सऊदी अरेबिया बहुत डिपेंडेंट था, सऊदी अरेबिया पाकिस्तान से आज की डेट में वैसे ही नाराज चल रहा है, तो गिलगित बल्तिस्तान और पीओके को एक अलग ही कंट्री दिखा दिया सऊदी अरेबिया ने। ठीक है, आगे बात करते हैं fresh unrest on Assam Karim Assam Mizoram border. ये इशू एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू बन के आ रहा है। बहुत ही कम ऐसा होता है कि दो स्टेट्स आपस में लैंड बॉर्डर के लिए लड़ें, लैंड एरिया के लिए लड़ें, और ये लड़ाई चचार और करीमगंज के इलाकों में चल रही है। अगर आप बात करो दोस्तों तो ये जो प्रोविंस है ये है चचार की आसाम में, और ये वाली जो प्रोविंस है ये करीमगंज की है। अभी चचार और करीमगंज के साउदर्न इलाकों में कहा जा रहा है कि मिजोरम के लोग घुस आए हैं और वो लोग इन इलाकों से बाहर ही नहीं निकल रहे हैं। अब एक बहुत प्रॉब्लमेटिक इवेंट है ये। ये जो दोनों स्टेट्स की बाउंड्री है आसाम और मिजोरम की, ये 164.6 किलोमीटर की है। साउदर्न आसाम के ऑफिशियल ये बोल रहे हैं कि मिजोरम पुलिस के ऑफिशियल्स ने वादा किया था कि इनके लोग इन साउदर्न इलाकों से निकल जाएंगे, बट इन्होंने निकले नहीं है। अब चूंकि मिजोरम की अगर आप लोकेशन देखो तो देखो कहां पड़ रहा है मिजोरम दोस्तों, ये बांग्लादेश नजर आ रहा है, ये है त्रिपुरा और इधर है मिजोरम, ठीक है ना। नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ऊपर नागालैंड है, नीचे मणिपुर है, इधर मिजोरम है, आसाम का हिस्सा इसके साथ जुड़ रहा है। अभी अगर मिजोरम तक सप्लाईज पहुंचानी है तो वो सप्लाईज लैंड बॉर्डर के हाथों रास्ते ही आएंगी। तो आप देखिए मिजोरम के ईस्ट में है आपका म्यांमार, मिजोरम के वेस्ट में है आपका बांग्लादेश। तो अगर मिजोरम को इंडिया के साथ कनेक्ट करना है तो रास्ते में आसाम आएगा ही आएगा। मणिपुर के रास्ते भी सप्लाईज आ सकती है, बट मणिपुर में भी सप्लाईज आसाम के रास्ते ही आती हैं। तो आसाम से जो सप्लाईज मिजोरम से जाती हैं वो जाती है नेशनल हाईवे नंबर 306 से, और इस नेशनल हाईवे नंबर 306 के को आसाम के लोगों ने ब्लॉक कर दिया। आसाम के लोगों का यह बोलना है कि हमारे इलाके में घुस के बैठे हैं मिजोरम वाले, इनको पहले बाहर निकालो, अगर ये बाहर नहीं निकलेंगे तो जो सप्लाईज मिजोरम तक जा रही है वो हम बंद कर देंगे। Now this is quite a dangerous instance. अगर ये चीज बहुत लंबे समय तक चलती है तो हो सकता है कि सेंटर को यहां पे प्रेसिडेंट रूल भी लगाना पड़ जाए।
चूंकि इतनी स्ट्रेटेजिक लोकेशन में जहां पे एक तरफ म्यांमार है और दूसरी तरफ बांग्लादेश है, वहां पे इस तरीके की लड़ाई पचेगी नहीं। अब बात दोस्तों ये है कि चलिए म्यांमार के साथ हमारी अच्छी दोस्ती और बांग्लादेश के साथ हमारी अच्छी दोस्ती है, तो इस इश्यू को एक सेकंड के लिए इग्नोर किया जा सकता है। अगर चाइना यहाँ आसपास कहीं होता तो बहुत प्रॉब्लम हो सकती थी इंडिया को, बट फिर भी दिस प्रॉब्लम इज बिग। दो स्टेट्स आपस में इलाके के लिए लड़ रहे हैं, होम मिनिस्ट्री को प्रोएक्टिवली यहाँ पे इंगेज करके चीजों को जल्दी ही सॉल्व कराना पड़ेगा। क्योंकि दो स्टेट्स के लोग आपस में लड़ेंगे और मिजोरम के अंदर अगर आप सप्लाईज को ब्लॉक करोगे, नेशनल हाईवे को ब्लॉक करके, तो वहां के लोगों को प्रॉब्लम होगी और लोगों को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो मोस्ट प्रॉब्ली होम मिनिस्ट्री जल्दी इसमें इंटरवीन करेगी। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में ये चीज आपको काम आएगी। आज की फाइनल न्यूज, जो फिस्कल डेफिसिट है वो 9.1 लाख करोड़ पे पहुंच गई है। पूरे साल 2020-21 के लिए जो फिस्कल डेफिसिट का टारगेट रखा गया था वो रखा गया था 7.96 लाख करोड़। फिस्कल डेफिसिट के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों तो फिस्कल डेफिसिट मेरे नाम के साथ सर्च मारिए, आपको यूट्यूब में वीडियोस मिल जाएंगी। फिस्कल डेफिसिट, रेवेन्यू डेफिसिट मैं आपको समझा चुका हूं। फिस्कल डेफिसिट होती क्या है कि सरकार का टोटल खर्चा और सरकार के पास टोटल जितना पैसा आ रहा है उन दोनों के बीच का जो फर्क है उसको बोला जाता है फिस्कल डेफिसिट। और इस फर्क को पूरा करने के लिए सरकार बोरोइंग करती है। तो जो टोटल रेवेन्यू है ना सरकार का, उसमें बोरोइंग को काउंट नहीं किया जाता, समझे। तो टोटल खर्चा ज्यादा है, टोटल रेवेन्यू कम है, दोनों के बीच का डिफरेंस फिस्कल डेफिसिट है। तो फिस्कल डेफिसिट पहुंच चुकी है 9.1 लाख करोड़ पे, 115% ऑफ द टोटल बजट। पूरे फाइनेंशियल ईयर के लिए फिस्कल डेफिसिट का टारगेट रखा गया था 7.96 लाख करोड़ और वो अभी 9.1 लाख करोड़ पे पहुंच गई है। हमारी रेवेन्यू डेफिसिट भी 125.2% पे आ गई। अब आप बोलोगे यार रेवेन्यू डेफिसिट क्या होती है, तो देखिए एक रेवेन्यू सोर्सेज होते हैं और एक होते हैं रेवेन्यू खर्चे। रेवेन्यू खर्चे दोस्तों वो खर्चे जो करने ही है, तो जैसे कि expenditure charge on the consolidated fund of India, जो भी गवर्नमेंट ऑफिस चलते हैं उनकी बिजली के बिल, लाइट बिल, तो इस तरीके के खर्चे, इंटरेस्ट पेमेंट, तो सरकार ने दुनिया भर की एजेंसी से लोन ले रखा है, उसके ऊपर इंटरेस्ट की पेमेंट करनी पड़ती है। तो ये सब भैया वो खर्चे हैं जो सरकार को करने ही करने हैं, और इनके लिए जो रेवेन्यू आ रहा है उसमें जो रेवेन्यू डेफिसिट निकल के आ रही है वो 125.2% है। तो मतलब रेवेन्यू डेफिसिट भी हो रखी है हमारी और फिस्कल डेफिसिट भी हो रखी है। फिस्कल डेफिसिट तो ओवरऑल खर्चे को इंक्लूड करता है और रेवेन्यू डेफिसिट तो केवल उस खर्चे को इंक्लूड करता है जो हमें करना ही करना है, हमारे डेली मर्रा के एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए, इंटरेस्ट पेमेंट करने के लिए, लोगों की तनख्वाह देने के लिए। तो हमारी रेवेन्यू डेफिसिट भी चल रही है और फिस्कल डेफिसिट भी चल रही है, और दोनों के टारगेट्स ऑलरेडी वायलेट हो चुके हैं और अभी केवल अक्टूबर ही चल रहा है, पूरा का पूरा फाइनेंशियल ईयर भी आधा बचा हुआ है। मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, 8 महीने हुए हैं। इस फाइनेंशियल ईयर में अभी भी 4 महीने बचे हैं and we are already at 115% of fiscal deficit and 125.2% of revenue deficit. तो ये थी आज की न्यूज दोस्तों। Thank you for watching. I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। जनरल स्टडीज पेपर 3 में आपको काम है कि लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा।